अस्लाम अलेकुम आज नो प्राय करेंगे पार्ट सेवेन वच्चन नम्ब बच्चो इन चित्र को ध्यान से देखो और सब्द को पढ़ो उंबती उंबतियां तारा तारे पैंसिल पैंसिले प्याला प्याले पपीता पपीते पतंगे गन्ना गन्ने केला केले ये सारे वचन है अब आपको समझ में नहीं आ रहागा कि वचन क्या है चलिए मैं बताती हूँ सब्द के जिस रूप से अनेक या एक होने का बोध होता है उसे वचन कहते है सब्द के जिस रूप से पता चलता है कि वो एक है या अनेक है उसे ही वचन कहते है आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि वचन कितनी तरह के होते हैं तो वचन के कितने भेद होते हैं चलिए उसके बारे में पढ़ते हैं वचन दो प्रकार के होते हैं एक वचन पहुवचन जिन संग्या सब्दों से एक होने का ग्यान हो वे एक वचन जिन सब्दों से पता चलता है कि वो एक है तो वो एक वचन कहलाता है तथा जिन से एक से अधिक होने का ग्यान हो वे बहु वचन कहलाता है और जिन से हमें पता चले कि वो एक से अधिक है तो वो बहु वचन कहलाता है चलिए एक्जामपल से समझते हैं जैसे कि हम लोगों ने उपर में आपने देखा और पढ़ा है जैसे कि गन्ना गन्ने एक है तो गन्ना और अनेक है तो गन्ने वैसे ही एक मुंबत्ती और अनेक मुंबत्तियां एक तारा और अनेक तारे एक पैंसिल अनेग पैंसिले केला केले, पपीता पपीते प्याला प्याले, गन्ना गन्ने पतंग पतंगे चलिए कुछ और एक्जामबल से समझते हैं एक वचन बहुवचन नदी नदियाँ, कुष्टक कुष्टके तोता तोते, पत्ता पत्ते बहन बहने बोतल बोतले ताला ताले मटका मटके एकवचन बहुवचन मिठाई मिठाईया गुडिया गुडिया कहानी कहानिया मक्खी मक्खिया माता माताए साडी साडिया माला मालाए, सभा सभाए ओके, कुछ सब्दों के एक वचन वा बहुवचन सम्मान होते हैं एक्जाम्पल जैसे समचार साधू शात्र इन सब्दों को बहुवचन बनाने पर गन विर्णद सब्द अदी जुड़ जाते हैं जैसे साधू गन शात्र विर्णद अदी याद करो नमबर वचन सिंगुलर नमबर एक वचन पुल्रल नमबर बहुवचन मैनी अनेक